दोस्तों पूरी दुनिया में लगभग 75% घर में White cement का यूज़ होता है और इसीलिए दोस्तों White cement पूरी दुनिया में बहुत ज़्यादा डिमांडिंग प्रोडक्ट बन चुका है, क्योंकि दोस्तों हर एक घर में प्लास्टर करने के बाद White cement दीवार में यूज़ होता है। और इसीलिए दोस्तों आप अगर अपने घर में White cement लगाना चाहता है या फिर दोस्तों आप White cement से जुड़ी सारी जानकारी पाना चाहता है तो दोस्तों आप बिल्कुल सही वीडियो में आ चुका है। यकीन मानिए दोस्तों, अगर आप आज इस वीडियो आप पूरा देख लिया तो दोस्तों आप भी White cement का एक्सपर्ट बन पाएंगे, क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो में आप सीख पाएंगे कौन सा कंपनी का White cement आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होगा, या फिर दोस्तों White cement में कितनी मात्रा में पानी डालना चाहिए, या फिर दोस्तों कितनी कोट White cement यूज होता है वॉल में, या फिर दोस्तों White cement दीवार पर लगाने के बाद कितने दिन तक वॉल में पानी डालना चाहिए। यानी कि दोस्तों White cement का A to Z step by step आप आज की इस वीडियो में सीख पाएंगे। उससे पहले दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो दोस्तों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल कर लेना, ताकि दोस्तों बिल्डिंग से जुड़ी सारी जानकारी आप तक पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करता है। तो दोस्तों White cement बाजार में बहुत ही ज़्यादा कंपनी का मिल जाता है और दोस्तों लोगों का सबसे पसंदीदा प्रोडक्ट है jk white cement और birla white cement. ये दोनों White cement सबसे ज़्यादा अलग और बेहतरीन है। तो चलिए दोस्तों चलती है मेन पॉइंट पर। दोस्तों सबसे पहले आप बाल्टी में पानी डालें। याद रखना दोस्तों एक केजी White cement में 750 एम एल पानी डालने का सबसे ज़्यादा बेस्ट तरीका होता है। यानी कि दोस्तों एक किलो White cement में आपको 750 एम एल पानी डालना होगा। इसी हिसाब से दोस्तों आप White cement और पानी का मिक्सिंग कर सकता है। फिर भी दोस्तों आप अपने हिसाब से देख लेना, आपकी ब्रश सही तरह से चल सके ऐसे दोस्तों आपको White cement का घोल बना लेना है। अब दोस्तों आप जिस भी वॉल में White cement लगाना चाहता है उसी वॉल को दोस्तों आपको सबसे पहले पानी डाल के तराई कर लेना है। और इसी चीज का ऊपर दोस्तों खास करके ध्यान देना चाहिए, क्योंकि दोस्तों पानी का क्यूरिंग करके White cement लगाने से प्लास्टर और cement का पकड़ बहुत ही ज़्यादा मजबूती होती है। अब दोस्तों White cement मिक्सिंग करने के बाद 10 मिनट तक दोस्तों उसे छोड़ देना है, ताकि दोस्तों White cement का पूरा मिश्रण पूरा घोल में फैल जाए। यानी कि दोस्तों White cement मिक्स करने के बाद आपको उसी बाल्टी को 10 मिनट तक देना है, कुछ भी नहीं करना है। 10 मिनट का बाद दोस्तों आपको White cement का यूज करना है। अब दोस्तों 10 मिनट का बाद आप White cement दीवारों में लगाएंगे। फर्स्ट कोट आपको वर्टिकल मोड पर लगाना है और ठीक से लगाना है ताकि पूरा प्लास्टर बिल्कुल White cement से ढक जाए। और दोस्तों अगर आपका फर्स्ट कोट हो गया है, अब आपको 24 आवर्स यानी कि दोस्तों 26 घंटा तक आपको उसी वॉल को कुछ नहीं करना है, बिल्कुल छोड़ देना है। और दोस्तों आफ्टर 24 आवर्स यानी कि दोस्तों अगले दिन फिर से आपको पूरा वॉल भिगो लेना है और फिर जाके दोस्तों आपको सेकंड कोट लगाना है। फर्स्ट कोट दोस्तों आपने वर्टिकल मोड पर लगाया है। अब दोस्तों ध्यान देने वाली बात यह है कि सेकंड कोट आपको हॉरिजॉन्टल मोड पर लगाना होगा। और दोस्तों सेकंड कोट आपको पूरा वॉल बहुत ही ज़्यादा ध्यान दे के लगाना होगा ताकि दोस्तों कहीं भी आपका वॉल छूट ना जाए। अब दोस्तों आपका सेकंड कोट कंप्लीट हो गया है। अब दोस्तों आपको अगले दिन से दिन में दोस्तों कम से कम दो बार चार दिन तक आपको पानी का तराई करना है। दोस्तों वीडियो में दिखाया गया सारी स्टेप्स बिल्कुल सही है। इसी स्टेप्स को आप फॉलो करके आप अपने घर में White cement लगा सकता है। और दोस्तों अगर आपकी मन में White cement से जुड़ी कुछ भी सवाल है तो दोस्तों आप हमारे कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर सकता है। आपका दोस्तों हर सवाल का जवाब हम जरूर देने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। कल फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।